अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपकी होस्ट MOMINA BATOOL और मैं आज आपके सामने हाजिर हूं अपने show के एक नए एपिसोड के साथ जिसका नाम है GOLDEN MOMENTS WITH MOMINA BATOOL। चलते हैं, देखते हैं आज की जो गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं वो कौन हैं, वो कैसे दिखते हैं और वो क्या करते हैं। ये सब हम आपको दिखाएंगे भी और बताएंगे भी हमेशा की तरह। लेकिन सबसे पहले आप जाकर उनका प्रोफाइल देखिए। जी, तो आपने देखा उनका प्रोफाइल। हमारे साथ मौजूद हैं, न्यूज़ कास्टर रह चुके हैं, हमदो नात ख्वां भी ये कर चुके हैं। इसके साथ साथ दूसरों की आवाज़ में पड़ी हुई नात और उसको नई तर्ज से लतीफ़े, बच्चों की नज़में, पुराने गाने ये भी गा चुके हैं। उसके साथ साथ एडवर्टाइजमेंट भी ये कर चुके हैं, डॉक्यूमेंट्रीज़ में काम कर चुके हैं, ड्रामाज में काम कर चुके हैं और यहाँ पे हमारे पास रहते नहीं हैं, लंदन से ये आए हैं और ये बहुत ही प्यारे इंसान हैं। 22 ममालिक में ये काम कर चुके हैं और आइए इनसे बात करते हैं और जानते हैं इनकी लाइफ के बारे में। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद इकबाल साहब। अस्सलाम वालेकुम सर,
वालेकुम सलाम, अल्लाह खुश रखे।
कैसे हैं आप?
अल्लाह का एहसान, उसका एहसान, हमेशा एहसान।
सबसे पहले तो आप मुझे ये बताएं कि आपको Pakistan की याद कैसे आई?
याद कैसे? हमेशा याद करते हैं, बात से बात निकलती है। ज़ुबैरुद्दीन हमारे साथ ख़बरें पढ़ा करते थे रेडियो Pakistan में, वर्ल्ड सर्विस एक्सटर्नल सर्विसेज में।
हाँ।
उनका मैंने एक इंटरव्यू देखा था एक मिनट का कि शिकागो में वो होते हैं और वो रेडियो में भी वहाँ काम कर रहे हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
दिन भर वो खुश रहता है, वो बंदा अच्छा लगता है। जब वो घर जाता है कहता है मैं कराची पहुँच जाता हूँ।
हाँ।
ऐसे मेरा हाल है।
How sweet. तो कितना अरसा हो गया आप लंदन में मुकीम हैं?
मैं जून 93 में लंदन गया था बीबीसी में।
हाँ।
यहाँ के एक साहब, मैं नाम भूल गया, वो वर्ल्ड सर्विस के थे, आर्ट्स काउंसिल में थे, उन्होंने भेजा था।
Well, I just forgot that कि बहुत सारे चैनल्स से भी मुंसलिक रह चुके हैं। पीटीवी होम में काम किया है, एआरवाई में इन्होंने माशाल्लाह से काम किया है, बीबीसी में इन्होंने काम किया है और वेक्टन एक चैनल आता था वहाँ पे भी इन्होंने काम किया है। Sir, I extremely forget that, I am sorry for that कि मैंने ये मेंशन नहीं किया। एक्चुअली आपकी बातें जो हैं वो इतनी अच्छी हैं कि मैं भूल गई इन सबको इंट्रोड्यूस कराना।
आउट ऑफ द रिगार्ड जो बातें हुई।
<laughs> नहीं नहीं, सो नाइस ऑफ यू। अच्छा, 1993 से आप लंदन चले गए थे बाईस ममालिक में आप जो है वो गर्दिश करते रहे।
जी। उससे पहले मैं सऊदी, हाँ सऊदीया गया था तो अमेरिकन कंपनी थी बेक्टल, तो उसमें मेल रूम का इंचार्ज मुझे मुंतखब किया था।
हम्म
बीजे एडिंगटन थे, he was US air force commander, उसने मेल रूम का इंचार्ज बनाया था।
हम्म हम्म
आप अच्छी बातें ये देखिए कि जब उसने पूछा कि are you married, मैंने कहा येस, तो उसने तीन सौ रियाल फ़ौरन और बढ़ा दिया, अट्ठारह सौ रियाल का था और मज़ीद बढ़ा दिया।
अरे! हम्म सही।
तो जब तक अलखुबर शहर में था मुझे अच्छा लगता था, बिन बिल्डिंग थी।
हम्म
उसके बाद अबकेक एक सी वाटर प्रोजेक्ट था बिल्कुल साइट एरिया पे, वहाँ खाना पीना रहना मोज़ा तक धुलना फ्री था और तीन हज़ार रियाल मिलते थे, वो मैं पूरा Pakistan भेज देता था।
सही है।
<clears throat> लेकिन वहाँ दिल ने लगा, वहाँ मुझे ये पता चला कि money is not everything.
Good. और ये कैसे पता चला आपको?
इम्पॉर्टेंट तो है क्योंकि सी वाटर प्रोजेक्ट था और एक बार्ज था, उसको रिहाइश थी, बाद में फिर कैंप भी लगा दिया गया था। तो बस दिल नहीं लगता था, कराची याद आता था, रेडियो Pakistan याद आता था कि रेडियो Pakistan से ख़बरें पढ़ूँगा मैं। तो अच्छा बातें करना, मुकेश के लता के पुराने गाने गाना जिसमें यानी मैसेज भी हो, तो वो आदत थी मेरी।
हम्म
तो वहाँ साइट एरिया पे और लोग भी जो पाकिस्तानी थे और कराची के भी थे, लाहौर के भी थे, मुल्तान के भी थे, वो मुझे अपने कमरों में बुलाते थे, इकबाल तुम मेरे कमरे में आ जाओ यार। आज तो गप्पे शप्पे होती थी। तो आ, जी गप और अच्छी बातें करता था।
क्योंकि आप गप लगाते थे। At that time you was in Saudi.
हाँ सऊदीया 1977 जुलाई की बात है।
Okay ओके
तो वहाँ जंग अखबार में एक आने का मिलता था, अलखुबर शहर में जाता था, एक आना खर्चा ज़्यादा आना एक आना, यानी तीन आने का अखबार लेता था। जंग अखबार में बचपन से पढ़ता रहा हूँ, तो एडिटोरियल भी पढ़ता था, उर्दू हायर उर्दू भी थी, तो इस वजह से अल्लाह के शुक्र एहसान के उर्दू ज़्यादा बेहतर होती चली गई।
okay.
ये हुआ।
हम्म हम्म उर्दू वैसे भी हमारी जो है वो कौमी ज़बान है।
हाँ कौमी ज़ुबान है, इसीलिए अभी हाई कोर्ट में उसने यही कहा कि लोगों ने जल्दी जल्दी तो आ, वो कितने दिन में, चालीस दिन में जनाब वो कितने दस या पंद्रह जो है तमाम बिल मंजूर करा लिए, तो इंग्लिश में उन्होंने पढ़ा नहीं, समझ नहीं आई, बस ओके ओके कर दिया। ये आज टीवी में आ रहा था।
<laughs> ये इसी तरह की बातें कर रहे थे आप ऑफ द रिकॉर्ड.
<laughs>
अगर वो उर्दू में लिखा होता तो तसल्ली से पढ़ के वो सिग्नेचर करते आप,
नहीं करते, वो कहते कि नहीं, उसमें जो कुछ लिखा हुआ उन्होंने ओके कर दिया, इसलिए समझ में नहीं।
क्योंकि वो इंग्लिश में था।
अब चूँकि इंग्लिश में था तो आप कौमी ज़ुबान को लागू तो करें लोग सब। हाँ, तो वो जमीलुद्दीन आली साहब का वो अखबार से बात ये निकली कि जमीलुद्दीन आली साहब ने उस वक्त उस अखबार में लिखा था कि अल्लाह आ, हाँ बसीरत बसीरत किसी उम्र में भी आ सकती है, ज़रूरी नहीं है कि आपको 80 साल में या 70 साल में आए, हो सकता है कि 10-12 साल का लड़का उसको भी बसीरत हो।
तो जब आपको आई आपकी क्या उम्र थी?
ये जमीलुद्दीन आली साहब ने नहीं, मेरा ख्याल होऊंगा मैं तीस साल का होऊंगा।
हम्म।
हाँ।
तब आपको पता चला कि money is not everything.
Everything ये बात।
Yes.
जमीलुद्दीन आली के लड़के राजू से मेरी मुलाकात बहरीन में यूबीएल में हुई कि उन्होंने फ़्लाइट दी थी कि जाके वर्क वीज़ा ले, ले लीजिए अमेरिकन कंपनी में। तो दहरान से बहरीन पंद्रह मिनट की फ़्लाइट थी। तो फ़्लाइट में आया तो अब इत्तेफाक से देखिए बराबर में एक अंग्रेज़ बैठा हुआ था, गप्पे शप्पे हुए।
हम्म।
उसने कहा कि आपके कितने बच्चे हैं, मैंने बतलाया। कहने क्या नाम है, मैंने कहा आसिफ इकबाल। कहने आसिफ इकबाल ओ क्रिकेटर। तो इस सूरत से लोग जानते हैं Pakistan को। तो मैंने कहा no he is not cricketer, समझे।
<laughs> Okay okay okay.
तो आसिफ इकबाल साहब से तो फिर बाद में यार मुलाकात हुई। तो इस सूरत से बहरीन में जब गया, जब चेंज कराने के लिए गया तो यूबीएल गया, तो वहाँ देखा कि एक मोटा सा लड़का और बैठा हुआ है। तो मालूम है वो ज़ुल्करनैन आली नाम, राजू नाम है, पहली मुलाकात वहीं हुई।
अच्छा। अच्छा।
तो फिर आ, कुछ उन्होंने तोहफ़ा वगैरह दिया था अपने अब्बू के लिए। तो जमीलुद्दीन आली साहब वहाँ से नेशनल बैंक से वो हबीब बैंक में आ गए थे, तो उनको वो मैंने तोहफ़ा दिया था, ये मुझे याद है जी।
हाँ। सही। तो फिर आप अमेरिका चले गए वीज़ा लेने के लिए?
नहीं, फिर सऊदीया से मैं आया तो यहाँ दोबारा फिर हमदर्द पब्लिक स्कूल का पहला सेक्रेटरी रहा। हकीम सईद साहब उनकी अहलिया ने रखा मुझे। वो भी वो जनाब इतनी दूर था कि उस वक्त जो रेंजर्स की गाड़ियाँ आगे पीछे जाती थीं और टीचर्स होती थीं, मैं भी होता था। तो इतनी दूर था कि वहाँ से ख़बरें पढ़ने के लिए आना बहुत मुश्किल था। पार्ट टाइम ख़बरें भी पढ़ता था, तो मैंने वो छोड़ दिया, ख़बरें पढ़ने लगे वो भी छोड़ दिया।
अच्छा। वो भी छोड़ दिया आपने।
उसके बाद मुझे <clears throat> आई ए एल में जिसके सरमद साहब थे मैनेजिंग डायरेक्टर, वो फिर आजकल जियो में भी हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर हैं।
तो आपकी ना इस हरकत से आपकी वाइफ को कभी प्रॉब्लम नहीं? उन्होंने ये नहीं कहा कि भाई तुम क्या कर रहे हो आप, ये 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 आप क्यों कर रहे हैं बार बार?
हाँ, हाँ हाँ, ये बात तो है, लेकिन मेरे मेरे अब्बू चाहते थे कि तरक्की करे, ठीक है, जाए, सेटल हो जाए, लेकिन मैं सेटल नहीं होता था।
क्या रिस्पॉन्स आया?
इसलिए वो यही बात है कि बीवी बच्चे याद आते थे। जब बीवी बच्चे याद आए तो अल्लाह के सहारे में नौकरी छोड़ के आता था और यहाँ एक हफ्ते में जॉब मिल जाती थी।
वाओ।
हाँ, हमदर्द पब्लिक स्कूल सेक्रेटरी रहा, मालूम है I L में एडमिन ऑफिसर हो गया, P I plane admin admin officer हो गया।
हाँ। ओके।
आपके असद अशरफ मलिक साहब ने मुझे रिकमेंड किया कि जाके मीर खलील रहमान साहब से मिल लो, तो मुझे जो है ना वो ट्रांसलेटर बना दिया उन्होंने।
हाँ।
जॉब हर वक्त मिलती रही।
ऐसा कैसे मुमकिन हो सकता है भाई?
ये अल, अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में फरमाया है इक्कीसवें पारे में, वयबसुतुर रिज़्क़ लिमन यशाउ मिन इबादिही व यक़दिरु लह, मैं अपने बंदों में जिसको चाहूँ ज़्यादा रिज़्क़ दूँ, जिसको चाहूँ कम रिज़्क़ दूँ।
बेशक। कम रिस्क।
तो लेकिन उसके सहारे मांगना चाहिए और हमेशा सच बोलना चाहिए और गाली नहीं बकना चाहिए, तो ज़ुबान पाकीज़ा रहेगी।
हम्म। रहती है।
लोग नहीं करते ये। और अल्लाह के बंदों से प्यार, बिला गरज प्यार, मिलते रहिए आप, फ़ोन करते रहिए, गप्पे।
हाँ। हम्म। हम्म।
खुदा न करे अगर आपको ज़रूरत है तो फिर आप साल दो साल के बाद जाइए तो कहिए। लेकिन होता यह है कि ज़्यादातर लोग, चाहे रिश्तेदार हो या गैर रिश्तेदार, उमूमन ऐसा होता है। मैं तबलीग यही करता हूँ, मेरी लंबी दाढ़ी नहीं है, लेकिन मैं तबलीगी जमात में भी रहा हूँ।
अच्छा।
93 जून में जब गया हूँ तो पहली दफ़ा एप्टन पार्क की मस्जिद में, अपने लेन की मस्जिद में नमाज़ पढ़ रहा था, तो देखा एक दाढ़ी वाले बराबर नमाज़ पढ़े, गपशप हुई, तो मालूम वो सईद अनवर साहब थे।
अच्छा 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 अच्छा।
<laughs> समझे आप? खैर बात से बात निकलती, मैं क्या कहूँ आपसे, तो मैं यही कह मैं यही कहता हूँ कि भाई साल,
<laughs> आप बस हमें अपने बारे में बताएं क्योंकि हम जानना चाहते हैं। एक माशाल्लाह से एक खूबरू नौजवान जो है जिसने तीस साल की उम्र में ही जिसको ये पता चला कि पैसा सब कुछ नहीं होता, उसके बाद की लाइफ आपने किस तरह से अब तक मैनेज की हुई है।
तो फिर उसके बाद यही ये हुआ कि मैं 84 में या 85 में नेशनल कंस्ट्रक्शन कंपनी में वहाँ एडमिन ऑफिसर हुआ, वहाँ चला गया था अबू ज़बी, तो वहाँ सुनसान जगह था, आ, पता नहीं कौन सी जगह थी जो दुबई से जाते हैं अबू ज़बी, तो वहाँ दिल नहीं लगा, वहाँ छोड़ करके मैं आया और वहाँ मुझे कुछ एक दो मिले, उन्होंने कहा यार जापान जो है, जापान में बहुत पैसा लगता है, बहुत मुश्किल है जाना, लेकिन पैसे बहुत मिलते हैं।
We just want to know about this. हम्म हाँ।
मेरे जहन में आया अल्लाह ताला मुझे जापान जाना चाहिए।
हम्म
मैं 85 में जापान गया, जापान गया, वहाँ रहा, चूँकि बंस रोड पे मैं रहा हूँ, बचपन में नहारियाँ खूब खाई थी तो पेट सही नहीं था।
ओके। ओके ओके <laughs>
अब वहाँ मुझे जॉब मिली प्रिंटिंग प्रेस में, मिल गई, फ़ौरन जाते तीसरे दिन मिल गई थी।
हाँ।
तो वहाँ एक जलीसी साहब थे,
जॉब्स मिलने के बारे में बड़ी गुड लक चलती रही आपकी।
ये अल्लाह का शुक्र। अब वो वहाँ जो जॉब करता था, ट्रेन से आता जाता था, तो पेट ख़राब हो गया जनाब, मैं वहाँ से 85 में भाग के आ गया। फिर 88 में दोबारा गया हूँ जापान, तो 88 में ही मेरा ख्याल है कि बेनज़ीर साहिबा जा रही थी, वहाँ विज़िट कर रही थी, तो किसी को पता चला कि इकबाल साहब यहाँ हैं और ख़बरें पढ़ते हैं, पढ़ते थे, तो उन्होंने प्रेस सेक्रेटरी बनाया मुझे कि आप ये सब काम करें।
हम्म हम्म वाह, वहाँ का वेरी गुड।
तो ये इस सूरत से हुआ था। तो फिर जापान में रहा, फिर बाद में आता जाता रहा, जॉब छोड़ दी। वहाँ मुझे जॉब ये भी दी थी कि आप वो जो हवाले जो पैसा होता है वो भी आप लोगों से वसूल करके आप भेजा करेंगे, तो ये करता था मैं।
हम्म हम्म
लेकिन एक कमरा था वहाँ, मिनातोकू एक जगह है टोक्यो में, तो ये लोग सब चले जाते थे और मैं अकेला रहता था, मेरा दिल नहीं लगा, मैं छोड़ कर फिर फिर भाग आया, भाग आया।
वहां से भी भाग कर आ गए।
फिर जनाब यहाँ गाड़ियों का कारोबार करते हैं, एक मुजम्मिल साहब हैं और उनके दोस्त हैं, वो लोग रईस सिद्दीकी भी थे वहाँ।
हम्म
उन्होंने तलाश किया, मालूम हुआ कि हवाले के काम के लिए किसी और को रखा था, वो अरबों रुपए लेके भाग गया।
हाँ। ओ my God,
Iqbal साहब इत्तेफाक से ईमानदार थे, उन्होंने मुझे फिर तलाश किया, टिकट दिया और दोबारा मुझे बुलाया जा।
oh my God.
<laughs> तो ये हुआ था।
तो ये जो है आपको दोबारा से वहां पे जब जाना पड़ा, फिर वहां पे दिल लग गया आपका?
हाँ, दोबारा तिबारा गया हूँ मैं वहाँ और कर उस, हाँ दिल लगा, साल भर रहा मैं, फिर छः दिल लगाना पड़ा <clears throat> लगाना पड़ा क्योंकि <clears throat> वो यही है ना।
दिल लगा या दिल लगाना पड़ा? <laughs> ओके।
आ, उसके बाद फिर मैं यहाँ,
आ रहा आ रहा आमिद आ रही थी, कुछ आ रहा था।
हाँ वो कुछ आ रहा था, आ, दि, दिल पे ही बात हुई आ, कि गाना याद आ रहा था, लेकिन ये ये क्या दिल का लगाना हमने छोड़ दिया, छोड़ दिया, वो तो अलग बात है, छोड़ें आप।
<laughs> हाँ। अच्छा ठीक है ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
हाँ <clears throat> वो जी, तो आ, यहाँ आया तो उसके बाद फिर यहाँ उनका नाम मैं भूल रहा हूँ, वो मोहसिन, मैंने किताब में भी लिखा, उन्होंने रज़ा अली आब्दी के साहब के नाम ख़त लिखा कि इकबाल तुम्हारा लंदन का यूके का वीज़ा लगा हुआ है, तुम जाओ बीबीसी में जाओ। तो मैं वहाँ गया तो आपके क्या नाम है उनसे मुलाकात हुई हमारी, रज़ा अली आब्दी साहब से हुई, वसअतुल्लाह ख़ान से हुई और लोगों ने, तो मुझे कमेंट्री पढ़ने के लिए दी गई।
ओ खैर। हम्म।
उस वक्त का पता नहीं साठ पाउंड मिलते थे क्या मिलते, वो सब है मेरे पास।
ओके। ओके।
पीटीवी से भी कमेंट्री पढ़ता था।
हम्म।
<clears throat> क्या Pakistan का Pakistan का तस्वीरी ख़बरनामा सैयद इकबाल की ज़ुबानी, ये आ, आ, प्रेस इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट में पढ़ता था और पीटीवी से पढ़ता था। फराज ज़ैदी साहब ने मेरा साथ दिया, काफ़ी दिया।
सही सही।
तो वहाँ उसके बाद रेडियो एशिया में चला गया लंदन।
हम्म।
रेडियो एशिया में ख़बरें पढ़ रहा था, 98 99 की बात है कि पाकिस्तानी चैनल बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का था, उन्होंने बेच दिया इनको।
ओके।
अब पाशा साहब थे एक, एक तो एस के पाशा यहाँ भी थे, नेशनल कंस्ट्रक्शन कंपनी।
हम्म। आपने वहाँ पे डिफरेंट चैनल्स में काम किया, वहाँ पे काम करते हुए कभी कोई ऐसा किसी मुश्किल का सामना करना पड़ा आपको?
नहीं, कभी नहीं।
सब आसान आसान होता है क्या?
हाँ हाँ बिल्कुल आसान, बिल्कुल आसान।
इट्स लुक लाइक एक फेरी टेल नहीं होती जिसमें सब कुछ अच्छा अच्छा होता जा रहा है। जब से अभी तक मैं आपकी सुन रही हूँ सब कुछ अच्छा अच्छा होता गया, आपको नौकरियां भी मिलती गई।
ट्रस्ट इन गॉड, अल्लाह पर भरोसा, सब कुछ ठीक, सारी मुश्किलें आसान।
आपने सिर्फ अल्लाह पे भरोसा किया और आप आंखें बंद करके
अल्लाह पे भरोसा, लेकिन कोशिश। लैसल इंसाना इल्ला मा सआ, इंसान ने जितनी कोशिश की उसको उतना मिला, बल्कि उससे ज़्यादा मिलता। तू कोशिश कर तो सही। अल्लाह ने इंसान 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 फरमाया, हम लोग इंसान से भी हट गए हैं।
कोशिश,
मुसलमान की क्या बात कर रही हैं कि कुलुल से हुस्ना, और इंसान के साथ अच्छे से बात करो, it is order of God, हदीस नहीं है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
हदीस तो बाद में आती है, पहले अल्लाह का हुक्म है, लेकिन हम लोग नहीं करते। अब यही बात है जापान में या इंग्लैंड में, यकीन मानिए जापानीज़ लड़की के पैर पर आपने अगर ट्रेन में खचाखच भरी हुई है और आपने पैर रख दिया तो वो सॉरी कहेगी, या इंग्लैंड में भी कहेगी। लेकिन अगर आपने कराची में बस में आपके पैर पर किसी ने पैर रख दिया है और आप कह रहे हैं प्लीज़ सब पैर हटा लीजिए, मुझे तकलीफ़ हो रही है, अबे ये पैर रखने की जगह तू पैर हटा, ये बदअखलाकी अच्छी बातें हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
अच्छा साहब, एक सीन अभी मुझे याद आया कि लालू खेत से, हाँ बिल्कुल ब्रेक ले लें।
यहीं से हम अपनी बात को कंटिन्यू करेंगे, मुझे एक ब्रेक पे जाना है, तो व्यूअर्स मैं मिलूंगी आपसे एक छोटी सी ब्रेक के बाद, कहीं मत जाइएगा, अभी वापस आते हैं। वेलकम बैक व्यूअर्स, हम आ गए हैं ब्रेक से वापस और इस वक्त हम तशरीफ़ फरमा हैं सैयद इकबाल साहब के साथ और बड़ी अच्छी इनकी जो जर्नी चली आ रही है उसके बारे में बहुत कुछ जानने का मौका मिल रहा है। मुझे ये बताएं, अभी आप किस्सा सुना रहे थे कोई लालू खेत का ब्रेक से पहले।
हाँ हाँ याद आ गया आपको, बहुत इंटेलिजेंट हैं आप माशाअल्लाह से।
<laughs> थैंक यू.
तो <clears throat> लाल से एक बस जा रही है और छोटी बसें हुआ करती थी तो उसमें बड़े एक्टर उनका इंतकाल हो गया। तो वो दिखलाया उसको ये कि लालखेत डाकखाने पर बस रुकी, उससे दो आदमी उतरे और चार छः चढ़ गए।
हाँ। अच्छा।
और ज़माने में ये होता था ना, हैंडल पकड़ करके खड़े हुए हैं और कुछ झुके हुए खड़े हुए हैं। तो एक साहब जो चढ़े उन चार आदमियों में ना, तो उन्होंने वो लैपटॉप था तो उसके वो वहाँ पीठ पर रख लिया और काम कर रहे हैं वो। अब वो आदमी कसमसा रहा है, ऐसे कर रहा है, प्लीज़ ये मुझसे सांस नहीं ली जा रही, प्लीज़ ये हटा लीजिए।
मतलब पूछे बगैर ही उन्होंने रख दिया।
हाँ रख लिया और काम करने लग गए। अब वो कह रहा है हटा लीजिए, मुझसे सांस नहीं ली जा रही है।
हाँ।
क्या जवाब मिलता है?
हाँ।
सांस मैं तो ले रहा हूँ,
Don't tell me, seriously इट हैपेंस?
सांस मैं तो ले रहा हूँ। ये क्या बात कर रही हैं आप? कल मैंने सुना, कसम खुदा की कह कर मेरा दिल दहल गया। कौन साहब कह रहे थे, मौलाना थे, ये थे कि सफ़ाकियत की हालत टीवी पे मैं देख रहा था। मैं सारे चैनल देखता हूँ, लंदन में भी यहाँ भी सारे चैनल देखता हूँ मैं, चाहे कहीं के भी हों।
हाँ। हाँ, नो रखते हैं आप, आस पास क्या हो रहा है।
हाँ, तो उसमें वो जिक्र हो रहा था कि बाप ने अपने बेटे का गोश्त खाया, उसको करके गोश्त खाया, तो माँ ये कहती है कि कैसा जालिम आदमी है, सारा खा गया, एक बोटी मेरे लिए नहीं छोड़ी।
अस्तगफिरुल्लाह, ये कहाँ का बता रहे हैं?
मैं कसम खुदा की मेरा दिल दहल गया। मैंने कहा ये सफ़ाकियत का जिक्र कर रहे थे वो, जो आजकल के जो हालात जा रहे हैं Pakistan के भी है, दुनिया के भी, सभा की ज़रा सी बात पे गोली मार दी, नौ आदमी को मार दिया, या आपका आपसे मोबाइल छीन रहे हैं तो मोबाइल छीन लो ना, अगर मोबाइल छीन भी लिया उसके बाद भी बावजूद आप बेटे के सामने माँ को मार रहे हैं तो जुल्म नहीं है, तो क्या अल्लाह का अजाब नहीं आएगा?
ये कहाँ का बता रहे हैं? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मार के चले जाते। हम्म
हंड्रेड परसेंट अजाब आएगा अगर आप नहीं करें। पिछले एक साल का आप रिकॉर्ड देख लें Pakistan के पहले का और अभी भी, एक साल में जिस कदर एक्सीडेंट्स हुए हैं Pakistan में,
हम्म हम्म
इससे पहले नहीं हुए। रोज़ाना दस बीस पचास चौवन तीस बीस पंद्रह रोज़ाना मारे जा रहे हैं। ये अल्लाह का अजाब स्टार्ट हुआ है, तो इसलिए अल्लाह से डरना चाहिए, अल्लाह के बंदों से प्यार करना चाहिए।
अभी भी
अल्लाह के किसी बंदे को नाजायज़ मत तंग करो, मत सताओ, उसका हक दो, नहीं तो फिर सभी तबाह हो गए।
बिल्कुल ऐसे ही है, क्योंकि आजकल जो है बहुत सारे इस तरह के एक एक्सीडेंट, ट्रेन का हादसा हुआ है, उसके अलावा बड़ी बस का हादसा हुआ है,
बगदाद ऐसे तो तबाह नहीं हुआ ना। बहुत, यही तो मैं कह रहा हूँ, ऐसे अल्लाह का अज़ाब, इससे पहले इतने रोज़ नहीं हो रहे थे हादसा, नहीं हो रहे थे।
तो ये अल्लाह का अज़ाब आ रहा है। हम्म
अच्छा, आर्मी आती है, मार्शल लॉ लगता है, तो न इतने एक्सीडेंट होते हैं, न इतनी चोरी होती है, और ना वो वो होता है। तो ये नहीं, सो कॉल्ड डेमोक्रेसी में ऐसा सब होता है, तो ये नहीं होना चाहिए।
हम्म सियासत में इंटरेस्ट है आपको?
बचपन से तो मैं मुस्लिम लीगी रहा हूँ। मैं तो सरदार निश्तर से ऐसे छोटा सा बच्चा था, हाथ मिलाता था, वो आते थे बड़े गोरे इंसान, मूछे सब आप। तो आराम बाग की मस्जिद में मैं तो वहीं तो रहता था, मदीना मस्जिद जहाँ अंसार बनी साहब का फ्लैट है, उसमें मेरा बचपना गुजरा है।
हाँ, हाँ।
अंसार बनी साहब के पास मैं गया था और मैंने कहा था आपने मेरे फ्लैट पे कब्ज़ा किया हुआ है, तो बहुत हंसे वो।
<laughs>
अंसार बनी साहब मुलाकात होती है, लंदन में भी हुई थी। हाजी अब्दुल रज़ाक साहब का इंतकाल हुआ तो उसमें भी वो आए थे जनाजे में, सलमान इकबाल भी थे, वो लोग सब थे।
हाँ।
खैर मैं क्या कह रहा था आपसे, बात से जज्बाती हो जाता हूँ मैं। तो लियाकत अली ख़ान साहब को मैंने सोफ़ा सेट पे बड़े आरामदेह, इस पर बच्चा था तो वहाँ देखा था आराम बाग में जब मुस्लिम लीग के जलसे हुआ करते थे। मुस्लिम लीग ने Pakistan बनाया, सब कुछ किया।
हम्म।
उसके बाद मुझे सदमा अफसोस इसका हुआ कि नवाज़ शरीफ साहब ने, चौधरी शुजात ने मुस्लिम लीग काफ और मुस्लिम लीग नून ये जो बना दिया ना, तो ये इनको मुस्लिम लीग एक ही रहनी चाहिए थी, और जो कहते हैं वो करते नहीं हैं।
हम्म। तो लंदन में रह के आपने, आप अभी भी माशाल्लाह से उर्दू पे ही आपकी जो है वो काबिज़ हैं आप।
बिल्कुल बिल्कुल।
कभी लंदन वालों ने नहीं बोला कि आप अंग्रेज़ी में क्यों नहीं बात करते?
हाँ, वहाँ मैं आ, उससे बात करता हूँ जो कि उर्दू नहीं जानता या नहीं जानती है।
सही।
मसलन काली है, गोरी है, कोई भी है, बस स्टॉप पे खड़ा हुआ हूँ मैं, मेरे पास बस पास ये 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 फ्री है, वहाँ सिक्सटी ईयर्स के बाद फ्री में बस पास दे देते हैं, फ्रीडम पास कहलाता है।
हाँ।
लेकिन मैं चूँकि पुलिस का काम करने लग गया था, I was independent custody visitor लंदन में नाइन ईयर्स तक I was independent custody visitor, just to visit the police stations, और जा कर के मैं छापे मारता था कि why you have caught this gentleman, और उससे इंटरव्यू लेता था कि आपको, आप मुस्लिम है नॉन मुस्लिम है, अगर वो मुस्लिम है तो आपको हलाल खाना दिया, आपको सॉलिसिटर करने दिया, आपको बीवी बच्चों से बात करने दिया, for the rights of detainees में जाता था।
At London में। oh my God. हाँ। हाँ।
काली औरत, गोरी औरत या कोई भी हो, महल्ले से दो आदमी सेलेक्ट होते थे, होम ऑफिस से ये पास मिलता था। किसी भी थाने में जा कर के हम छापा मारते थे, किसको पकड़ा, क्यों पकड़ा। ये चीज़ सजेशन मैंने डॉक्टर सफ़ीर रहमान जो
तो वहाँ पे आपने एज ए पुलिस ऑफिसर की जॉब की, वो कितना अरसा की आपने?
ये ये नाइन इयर्स तक किया, पुलिस ऑफिसर नहीं, इट वाज ऑनरी जॉब, ये पैसे अलग से थोड़े बहुत मिल जाते थे, प्लस मैं ख़बरें पढ़ा करता था।
ओके। ओके।
तो यही मैंने मशवरा डीआईजी जो अभी भी हैं क्राइम के आमिर फ़ारूक़ी साहब और डॉक्टर सैफुर रहमान को दिया था कि आप भी इस मुल्क में भी और यहाँ कराची में भी ऐसा करें कि महल्ले से अच्छे लोगों को सेलेक्ट करें, उनको होम ऑफिस का पास दें कि वो किसी भी पुलिस स्टेशन जाके ये देखें कि किसको पकड़ा है एसएचओ ने और क्यों पकड़ा, उसके साथ क्या हो रहा है, सब सीधे हो जाएंगे।
हम्म। और क्यों पकड़ा है, बिल्कुल सही कह रहे हैं।
अच्छा, और नहीं आप मार्शल लॉ लगा दीजिए, सारे थाने वाले सारे रोड पर सब सब सीधे हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं? क्योंकि डिसिप्लिन है आर्मी में, फौज में डिसिप्लिन है,
हम्म हम्म बिल्कुल, हमारी आर्मी ही है जो, देखें हम आराम से घरों में सोते हैं क्योंकि वो सरहदों पे हमारी हिफाजत करते हैं।
सियासत में नहीं है डिसिप्लिन। बिल्कुल कर रहे हैं।
तो आज अगर आर्मी एक्ट को लोग बुरा समझ रहे हैं, क्यों समझ रहे हैं? आर्मी तो हमारी रखवाली है।
बिल्कुल आप तीस साल देख लीजिए, जनरल ज़िया का देख लीजिए, जनरल अयूब खान का देख लीजिए, आप परवेज़ मुशर्रफ का देख, उन तीस सालों में न इतने लोग मारे गए, न इतना आईएमएफ से कर्जा लिया गया और लोग सीधे थे, न इतनी चोरियां होती थी, तो नहीं थे।
आर्मी ने हम्म उठाया गया। स्ट्रीट क्राइम्स नहीं थे, आजकल तो बहुत हो गए, आजकल तो बहुत हो गए।
तो सोचने की बात है। तो आप आर्मी को 20 साल तक तो रखें, जब
So what do you think about it, who is the responsible for this? आपको क्या लगता है?
हम सब रिस्पॉन्सिबल हैं, जो बड़े लीडर हैं वो ज़्यादा हैं और उनको अल्लाह से डरना चाहिए। पैसे की वो बात ख़त्म करनी चाहिए। मैं जरदारी साहब, नवाज़ शरीफ साहब, इनसे कहूँगा कि अल्लाह ताला से डरें और जो पैसे आपके बाहर रखे हुए हैं आप सबसे पहले कहें कि मैं पैसे लाता हूँ।
हम्म
इमरान खान को छोड़े कि वो क्या कहता था क्या है, आप अपना देखें, अल्लाह को देखें।
सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल।
असल बात ये है।
वो कहते हैं नीयतों का दारोमदार अमलों पे है, और सॉरी अमलों का नियत दारोमदार नीयतों पे है।
हाँ हाँ जी जी
तो खैर अगर हमारी नीयतें साफ़ होंगी तो हमारे काम भी सीधे हो जाएंगे।
बिल्कुल, असल बात ये है, असल बात
हाँ, आजकल जो लोगों में डिप्रेशन, एंजाइटी और इतनी एग्रेशन आ गई है लोगों में, छोटी छोटी बात पे एग्रेसिव हो जाते हैं, लड़ाइयाँ हो जाती हैं और लोग मार देते हैं।
ज़रा ज़रा बिल्कुल सही कहना। ज़रा ज़रा ठेले वाले को मार दिया, ठेले वाले ने आपको वो ग्राहक को मार दिया, ज़रा पिस्तौल निकाला और मार दिया। हाँ, मैंने एक सजेशन और दिया कई मरतबा, आप फेसबुक देख लीजिए, सैयद इकबाल न्यूज़ कास्टर, मैंने यही कहा कि आप असलाह वीपन सबसे निकाल लें, अमीर से, गरीब से, ताकतवर से, ठेले वाले से, सबसे, वरना अमीर भी मारे जाएंगे। अगर आप लाइसेंस वाला और विदाउट लाइसेंस सारा निकाल लीजिए और Pakistan को अमेरिका मत बनाइए, जहाँ के परचून की दुकान के जैसे असलाह मिलता है, वहाँ एक एक दिन में बारह पंद्रह आदमी मार दिए जाते हैं।
हम्म
ऐसा ना करें।
अमेरिका में वाई?
अमेरिका में कहीं आप न्यूज़ सुना कीजिए, कभी कभी न्यूयॉर्क में, कभी लॉस एंजलिस में, कभी कहाँ गया और, और मार दिया। आप देखिए न्यूजीलैंड का जो किस्सा सुना था आपने अभी के जो प्राइम मिनिस्टर थी उसने जो मस्जिद में हुआ था, खैर उसको छोड़िए, इग्नोर कीजिए।
सही,
तो मैं क्या कह रहा था कि असलाह के लाइसेंस आप बिल्कुल बंद कर दीजिए, सिर्फ रेंजर्स आर्मी के पास या पुलिस ऑफिसर्स के पास हो। जरदारी साहब भी असलाह नहीं रखे, नवाज शरीफ भी नहीं रखे, इकबाल साहब भी नहीं रखे और ये भी नहीं रखे, कोई भी असलाह रहे नहीं, आप यकीन मानिए अमन हो जाएगा।
यानी कि आप कह रहे हैं वो जो लाइसेंस दे देते हैं गन के साथ वो भी नहीं देना चाहते, असले का लाइसेंस भी बंद करा दें।
नहीं देना चाहिए, बिल्कुल ख़त्म कर दें। अफ़गानिस्तान में भी यही हो रहा है। अफ़गानिस्तान में तो एक चीज़ उन्होंने ये भी की कि वो आ, क्या है वो पीरी और ये सब जो तावीज़ डंडा दे करके जो ना लूट रहे हैं, वो भी आज मैंने देखा मुल्ला मैंने कौन थे वो ये कह रहे थे।
हाँ हाँ,
ये भी एक अच्छी चीज़ है कि झूठ बोल करके आप औरतों को और उन लोगों को जो है ना पटाखे,
घरों में मुसीबतें डलवा देते हैं तावीज़ों पे कि तुम्हारे ऊपर फलाने ने कर दिया, फलाने ने कर दिया, ये भी गलत है।
ये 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 चीज़ें भी नहीं होनी चाहिए, ये चीज़ें
हाँ, ये भी चीज़ें क्यों ये सारी चीज़ें इसलिए बंद होंगी क्योंकि आपका तवक्कुल अपने रब पे होना चाहिए।
तो ये जहालत की भी। अच्छा हाँ, जमहूरियत जब हो जबकि आप एजुकेशन कर लें।
हम्म
जापान में जमहूरियत है अच्छी तरह से, इंग्लैंड में है, अमेरिका में है, तो आप पहले कम से कम एजुकेटेड कर दें लोगों को, गांव के लोगों को भी एजुकेशन फ्री भी हो खूब, उसके बाद जमहूरियत लाएं।
हाँ,
फिर फिर
लेकिन अभी आपको नहीं लगता कि अभी बहुत सारी अवेयरनेस आ गई है लोगों में?
पहले की निस्बत पहले के दौर में when when you was young तब से लेकर अब तक आपको क्या क्या चेंजेस नज़र आई हैं?
मैं समझता हूँ आदमी होशियार तो सब हो गए हैं, लेकिन but we are running after money this way और that way illegally.
हाँ।
पैसे के पीछे आग बंद करके सरपट भाग रहे हैं, ये नहीं देख रहे कि मेरा रिश्तेदार है यहाँ, यही दब जाएगा, इसको चल जाएगा, ये नहीं देख रहे हैं हम लोग।
हाँ हाँ हाँ।
तो ऐसा नहीं करना चाहिए, आप दूसरों का हक देते हुए करें तो ज़्यादा।
हाँ। एक अच्छा इंसान बनने के लिए कौन कौन सी क्वालिटीज़ आप समझते हैं इंसान के अंदर होनी चाहिए?
सबसे पहले अल्लाह ताला का डर, सबसे पहले जिसने आपको खल्क फरमाया।
हम्म। हम्म।
तो मैं लंदन जाता आता रहता हूँ, वो सॉरी यानी गुजरता हूँ आफ्टर रिटायरमेंट, तो सिख बैठे रहते हैं लंबे लंबे दाढ़ी वाले और वो सब, सरदार जी क्या हाल है थोड़ा, सत श्री अकाल, बातचीत, सजन रे झूठ मत बोलो, खुदा के पास जाना है, ना हाथी है न घोड़ा है, वहाँ पैदल ही जाना है। अब मैंने उससे कहा कि I was born in India, migrated to Karachi, और मैं लंदन में हूँ, मैं ख़बरें पढ़ता था, आज का रिटायर हूँ, मुकेश के गाने, आओ जी आओ जी बैठो जी बैठो जी, उसके बाद बस शुरू हो गए। तो ये होता है।
हाँ हाँ हाँ।
तो जापान में भी मैंने यही तबलीग की कि आप सच बोला करें और लाल मिर्च मत खाया करें, हरी मिर्च खाएं।
अच्छा।
लाल मिर्च खाने से आपका पेट ख़राब होता है, उम्र कम होती है। वो बेवकूफ़ थोड़े सवा सौ साल ज़िंदा रहते हैं, लाल मिर्च नहीं खाते वो लोग जापान में जी।
जापान में। वाओ!
तो वो तो खैर बिल्कुल ही उबला हुआ खाते हैं, हम लोग उसको छोड़ नहीं सकते, लेकिन मसाले वाली चीज़ें खा लें आप, हरी मिर्च वगैरह लें।
यानी कि हाँ। हाँ।
लाल मिर्च बहुत डेंजरस है, मेरे ऊपर गुजरी है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि दूसरे लोग उसमें तकलीफ में नहीं मुब्तला हों।
लाल मिर्च की जगह काली मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं।
हाँ, लाल मिर्च काली मिर्च करें और हरी मिर्च वगैरह डालें तो आप सेहतमंद रहिएगा, ये है।
अच्छा।
तो वहाँ एक दफ़ा मैं हॉस्पिटल गया था, रात को भाई पेट में दर्द हुआ, तकलीफ़ हुई, तो हीरो ओ हॉस्पिटल में कहा तो एक लाख रुपए पाकिस्तानी खर्च हुए थे। उसके बाद एक हफ्ते के अंदर मैं छोड़ करके आ गया था। फिर बाद में जब ठीक हो गया फिर मुझे बुलाया गया था, टिकट दे कर बुलाया गया था।
हाँ हाँ हाँ। फिर उसके बाद गए थे।
तो असल बात यह है कि ईमानदारी मेहनत से काम करें।
हाँ।
मैंने ज़्यादातर महकमा में दो दो तीन तीन बार काम किया, मुझे बुलाया गया, यकीन मानिए।
भाई ऐसा जो बंदा है वो ऐसे बंदे को कैसे गवा सकते हैं कि जो ईमानदार भी हो, जो कि अपने काम के साथ साथ अपनी ज़ात के साथ भी इंसाफ कर रहा है और जिसकी ज़ात से किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंच रहा, तो फिर लोग आपको बुलाएंगे।
हाँ, अल्लाह की मेहनत। मैं अगर नाकामयाब लौटा हूँ तो अपने महल्ले से और जगह से लोगों को मशवरा दे करके मैंने ऑस्ट्रेलिया भिजवाया, मैं गरीब ने जापान भिजवाया, यूके भिजवाया, अमेरिका भिजवाया, सिर्फ उनका फॉर्म भर दिया और मशवरा दिया कि आपको आजकल ये सेशन चल रहा है कि ये पूछेंगे कि तुम बीवी को लेके क्यों नहीं जा रहे हो, तुम्हारे पास मकान है तो मकान तो है, अगर बीवी को लेके नहीं जा रहे हो तो वो तो कहोगे कि पैसे नहीं है, ये नहीं तो नहीं देंगे।
अच्छा। अच्छा अच्छा। हाँ।
तो बीवी का कम से कम ऐसा करो कि पासपोर्ट बना लो, इंडिया का वीज़ा लगा लो और ये कहो कि my wife is visiting to
India.
India to see her relatives और तुम कहो कि मैं ज़रा जापान जा रहा हूँ या अमेरिका जा रहा हूँ तो उस ज़माने में मिल जाता था, चालीस साल पहले की बात है हाँ चालीस पैंतीस साल पहले की बात।
तो इंडिया का वीज़ा आराम से मिल जाता। आ, उस ज़माने में मिल जाता था। हाँ।
नाइनटीन एट्टी सेवन अगस्त में मैं ऑस्ट्रेलिया सिडनी गया था।
हाँ हाँ हाँ।
तो जमील ज़ुबैरी साहब ने कहा था कि जाओ वहाँ पंडित ग़ुलाम कादिर होगा, उनसे भी मिल लेना।
हम्म।
और ऑस्ट्रेलिया में S B S special broadcasting Ashfaq साहब भी थे।
हाँ।
तो लुकांदो एक जगह थी, लुकाम्बो वहाँ मैं ठहरा हुआ था।
हम्म हम्म।
तो यहाँ पापस नगर में एक शहरियार कुद्दूसी अनाउंसर था, वो याद आ गया। उसने भी कहा अखबार मैं भी गया था, मैं तो ग्यारह दिन में आ गया था। तो बहरहाल वहाँ का भी किस्सा यही हुआ कि एक दोस्त की बीवी साहिबा जो थी ना, वो मेरे ऊपर आशिक हो गई थी। और भला मैं मैं हैंडल किया कि वो रात को बारह, साढ़े बारह उन्होंने फ़ोन किया, इकबाल क्या करो?
सीरियसली तो आपने कैसे हैंडल किया उनको?
मैंने कहा कि घर पर हूँ, आया हूँ। कहने का आ जाओ। तो मैंने कहा वो जावेद कहाँ है?
नहीं वो दोस्त फॉरेनर थी दोस्त फॉरेनर थी दोस्त की जो बीवी थी।
वो वो नहीं, वो वो फॉरनर थी ना।
पाकिस्तानी। आ फॉरेनर थी ना इसलिए।
तो फिर तो लेकिन आ, मैंने कहा जावेद कहाँ है? कहने लगे नहीं वो जॉब पे गया है। तो मैंने कहा सॉरी मैं नहीं आ रहा हूँ, मैं ज़रा काम में मैंने इनकार किया। अल्लाह तो जो अल्लाह से डरेगा अल्लाह अल्लाह तो अल्लाह
आपने बोला जान बचाओ भागो। ऐसे मौकों पे दौड़े अपनी अपनी।
फिर उसने मुझे बदनाम कर दिया।
Don't tell me seriously
yes उसने अपने शौहर से कहा कि तुम्हारी बहन पर यह डोरा डालना चाहता, तुम्हारी बहन से शादी करना चाहता था।
oh my God
जब मैंने ये सुना तो मैंने कहा इसने ब्लैकमेलिंग कर रही, मैं फिर भाग के आया।
blackmailing किया वो आपने उनकी बात नहीं मानी ना तो फिर वो भड़क गई।
बड़ा बड़ा अफसोस हुआ, बड़ा अफसोस हुआ।
चलें यहीं से हम अपनी बात को कंटिन्यू करेंगे एक ब्रेक के बाद।
ठीक है ठीक है।
और व्यूअर्स हम मिलेंगे आपसे एक छोटी सी ब्रेक के बाद कहीं मत जाइएगा अभी आते हैं। वेलकम बैक व्यूअर्स हम आ गए हैं ब्रेक से वापस। सैयद इकबाल साहब की इतनी मज़े मज़े की चिट चैट सुनने को मिल रही है। और मुझे ये बताएँ आपने जो है इंसानियत पे गाना भी बनाया था एक इंसानियत सॉन्ग वो आपका बड़ा हिट हुआ था।
जी जी हाँ।
तो वो हमें हाँ तो हम भी सुनना चाहेंगे अब आपसे वो सॉन्ग।
जी A R Y Q T V ने रिलीज़ भी किया था, हाउस ऑफ लॉर्ड में भी मैंने पढ़ा था। उसके बोल मैं सुना देता हूँ, थोड़े इसमें भी हैं।
बिल्कुल सुनाना पड़ेगा आपको। जी।
तो <clears throat> वो ये था, जहाँ से तअस्सुब मिटाते चलो तुम, उख़ुव्वत का नगमा सुनाते चलो तुम, कदूरत की जुल्मत करो दूरी, अक्सर चराग़े मोहब्बत जलाते चलो तुम, तास्सुब हसद और बुग़्ज़ कदूरत सदा इनसे दामन बचाते चलो तुम।
क्या बात है।
खिलें जिनकी शाखों पे उल्फत की कलियाँ, चमन में वो पौधे उगाते चलो तुम, चमन में वो पौधे उगाते चलो तुम।
क्या बात है।
<clears throat> सिखा दो मोहब्बत से रहना सभी को, लड़ाई की बुनियाद ढाते चलो तुम, लड़ाई की बुनियाद ढाते चलो तुम।
क्या बात
खिले जिनकी शाखों पे उल्फत की कलियाँ, चमन में वो पौधे उगाते चलो तुम। <clears throat> मिटाओ कदूरत को बज़्मे जहाँ से, मिटाओ कदूरत को बज़्मे जहाँ से, मोहब्बत की दुनिया बसाते चलो तुम, मोहब्बत की दुनिया बसाते चलो तुम।
क्या बात है।
ज़माने से नफ़रत को यकसर मिटाकर उख़ुव्वत का परचम उड़ाते चलो तुम, उख़ुव्वत का परचम उड़ाते चलो तुम। और चौदह अगस्त को, फोर्टीन अगस्त को Pakistan का परचम उड़ाते चलो तुम।
वाह!
बस ये था।
वेल डन, कमाल हो गया। इतने अरसे आपने जो है बाहर इतने सारे ममालिक में आप रहे हैं, कभी आपकी ज़िंदगी में आपने बोला सारी आसानियाँ होती चली गई, how could be it happens?
आसानियाँ नहीं होती चली गई, बड़ी मुश्किलें होती चली गई, परेशान होता था।
That's what I want to say कि बताइए कि हमें अब वो अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बताइए कि जहाँ पे आपको हर्डल्स पेश आई, किस तरह से आपने सर्वाइव किया?
अल्लाह ताला आसान करता रहा। यानी कि वही है, हिम्मत बड़ी है, हिम्मत बड़ी है, हिम्मत से कोई काम ले, जब तक न मिले मंजिल का पता, न रुके न कहीं आराम ले।
क्या बात है।
तो ये होना चाहिए था, लेकिन अल्लाह के सहारे, अल्लाह की मदद से आपके दिलो दिमाग में हर वक्त वो मौला हो, अल्लाह हो, उससे मदद मांगते रहे और फिर आप कोशिश करते रहें।
बेशक, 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 बेशक।
कोशिश मस्ट है, लेकिन मदद उसकी है। कभी गुरूर नहीं कि हम्म मैं सब कुछ हूँ, ऐसी के तैसी वो और कुछ भी नहीं है, कभी नहीं।
हाँ, हाँ, हाँ।
इनकिसारी आजिज़ी, न दौलत पर, न ताकत पर, न इज़्ज़त पर, न ख़ानदान पर कभी मत अकड़ो। ये रब ने तुम्हें दिया है, शुक्र अदा करो। किसी को कमतर मत जानो, किसी का मजाक मत उड़ाओ।
मत उड़ाओ, किसी का मज़ाक।
लेकिन लोग तो वही है ना, <clears throat> ये कागज़ी फूल जैसे चेहरे मजाक उड़ाते हैं आदमी का, इन्हें काश कोई ये बता दे मकाम ऊंचा है सादगी का। तो मैं सादा ही रहता हूँ, इंग्लैंड में भी और यहाँ भी।
और कोई देखने वाला ये नहीं कह सकता है कि आप इतने सादा हैं, क्योंकि आप तो माशाअल्लाह लगते भी अंग्रेज़ ही हैं। कभी किसी को यहाँ पे धोखा हुआ?
हाँ हाँ, तो मैं ये कह रहा था कि ट्रेन में जा रहा था जापान में, पहली मरतबा की बात कर रहा हूँ, तो लड़कियाँ बैठी हुई तो कहने लगे आर यू अमेरिकन?
हाँ।
मैंने कहा no I am not American.
hmm.
I am Pakistani, I was born in Karachi Pakistan, वो and I was a news caster in Urdu language and I have come here as press secretary of Pakistan Association Japan.
hmm hmm.
बस इतना कहा तो खुश हो गई। तो गप्पे शप्पे हो जाते हैं, एक दूसरे से मैं इंटरव्यू ले लेता हूँ, बातचीत कहाँ काम कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं।
हम्म हम्म।
अब वहाँ का अखलाक आप देखिए कि किस सूरत से वो लोग बात करते हैं। यही है ना कि क़ूलू लिन्नास हुस्ना, और इंसान के साथ अच्छे से बात करो तो वो ये झुक के ये झुक के बात कर, ओ सॉरी सुनिए, ओनिगाशी मस सीमासेन ने वाय मस, इस सूरत से वो लोग बात करती हैं और करते हैं।
नहीं, वो वायर है, वायर। <laughs>
तो अखलाक हमारा कहाँ गया? हम तो ए इधर आ, ए इधर बैठो, या इधर आइए जनाब आप बैठिए, यानी थोड़ा सा लहजा हमारा डोमिनेशन वाला होता है।
हमारा अखलाक कहीं चल बिल्कुल ऐसे है। अगले बंदे को बहुत नीचा समझा जाता है।
क्या है ये भाई? कुछ प्यार मोहब्बत से भी तो कहो ना यार, तुम्हें दिया है अल्लाह ताला, तुम डायरेक्टर हो या
हाँ। अच्छा, ये वो सारी बातें हैं कि जिन पे लोग बात भी नहीं करते हैं, you know, ऐसे टॉपिक्स पे लोग बात नहीं करते हैं।
हाँ,
लोग कहते हैं कि बस जो चल रहा है वो बस सही चल रहा है, लेकिन हमें इन चीज़ों के बारे में बात
उनको नींदें नहीं आती हैं ज़्यादा सही तौर से, बेचैन रहते हैं जो किसी को सताते हैं, किसी की बेइज्जती करते हैं, ये करते हैं। यकीन मानिए अल्लाह से
नहीं, ऐसी बात नहीं है। मैंने ऐसे लोगों को बहुत सुकून से सोते हुए।
गोली खा के, गोली खा के सोते हैं,
आपको कैसे पता गोली खा के सोते हैं?
खाते हैं गोलियां, बहुत बाजार में नींद की गोलियां मिल नहीं रही।
<laughs> ये इन्हीं लोगों के लिए होती है।
इन्हीं लोग
मैंने सीरियसली ऐसे लोगों की ज़िंदगी में बहुत आराम देखा है जिन्होंने किसी की ज़िंदगी बर्बाद कर दी हो। उनके पास पैसा भी बहुत होता है, उनके पास वो सुकून भी बहुत होता है।
हुए हम जिनके लिए बर्बाद, वो चाहें हमको करें ना याद जीवन भर।
<laughs>
तो अब ये बर्बाद करना हम लिया ना, तो बर्बाद पे गाना याद आ गया, तो
तो मतलब आपको हर बात पे कोई ना कोई गाना याद आ जाता है।
याद आ जाता है।
क्या बात है, क्या आपका माशाल्लाह से दिमाग है।
लग अब वो है ना, कहाँ तक हम उठाएं गम, जिए अब या के मर जाएं, अरे ज़ालिम मुक़द्दर तू हमें ये बता के हम किधर जाएं।
अच्छा, मुझे ये बताएं आप, सॉरी मैं इंटरप्ट कर रही हूँ, आपको ज़िंदगी में मोहब्बत नहीं हुई?
हाँ जी जी हाँ, मोहब्बत हुई थी, मोहब्बत है अभी भी तो, <clears throat> लेकिन वाइफ से मैं यही कहता हूँ ना कि तुम दिल बड़ा कर लो और इजाज़त दे दो तो इतना काम मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, दूसरे के ऊपर भी तो बोझ डलेगा।
हाँ।
कहने लगे नहीं इतना बड़ा दिल मैं नहीं कर सकती। <laughs> तो सच्ची बात है, वो ये कहता हूँ और ये सुन ले यकीन।
यानी कि आप चाह रहे हैं कि आप अपनी बेगम का जो बोझ है वो आप मतलब डाल दें दूसरों पे भी।
<coughs> हाँ हाँ, दूसरे पे भी हाँ थोड़ा। तो मैं यही सरीना एयरलाइन के जो अफजाल चौधरी साहब थे, तो उनसे यही कहा कि आपने ये फरमाया कि मेरे अब्बू ने दो शादियां की थीं, तो जब खाने की मेज़ पर आए गप्पे शप्पे हुए, तो मैंने कहा आपने ये कहा था, तो ये बतलाइए कि क्या आप अपने वालिद साहब के नक्शे कदम पर चलेंगे आप भी?
<laughs> अच्छा।
तो हंसने लग गए, वो भी हंसने, दो तीन आदमी और बैठे तो वो भी हंसने लग गए।
ओ
कहने लगे हाँ कोशिश तो करता हूँ।
ये अल्फाज थे, ये अल्फाज थे, मैंने कोशिश तो करता
यानी <laughs> यानी कि आप भी कोशिश कर रहे हैं।
मैं तो तीन इकट्ठा करना चाह रहा हूँ ताकि चार जो है ना वो पूरी, अगर कोई राज़ी हो, मैं बबांग दहल सबके सामने कहता हूँ कि अगर कोई दुनिया में, अमेरिका, बरतानिया में यहाँ कोई है ख़ातून आपस में बात कर लें, तीन इकट्ठे निकाह करना चाहें, मैं तैयार हूँ ताकि चार हो और चारों को मैं इंशाअल्लाह अच्छी तरह से रखूँगा।
<laughs> यानी कि कोई तीन सहेलियां हो जाएं, तीन बहनें हो जाएं, कोई अगर इस तरह का रिश्ता।
वो मौलाना कारी जमील साहब हैं, एक कारी तारिक साहब एक और भी है जो कि हमेशा कहते रहते हैं कि आप जो है ना खुला याफ्ता से, बेवा से और उनसे से करें, वो कहते रहे, उन्होंने भी चार की हुई है।
हाँ, उनका आता रहता है।
हाँ, वो कहते रहते हैं। तो उनका जवाब यही है कि आप करवाएं ना, जो हैं उनको सब तीन तीन करवाएं ना, और एक एक है तीन करवाना, क्यों आप दो के उसके पीछे, ताकि सबकी शादियाँ हो जाए, अच्छी बात है।
हाँ जी। <laughs> यानी हाँ।
लेकिन वो मेल मोहब्बत से रहें, कुरान शरीफ पर हलफ लें कि चारों मेल मोहब्बत से रहेंगे, एक दूसरे का हक दें। ये नहीं कि सिर्फ एक शौहर को एक एक औरत जो है, एक ही बीवी बस अपने पास ही चिमटाए रखे, ये नहीं होगा।
चले जी, हम आपकी तरफ से अपील करते हैं हमारे देखने वालों को, अगर कोई तीन सहेलियां, तीन बहनें आपस में बात करके ये चाहती हैं कि इनकी ज़ौजा बनना, तो हमसे राब्ता करिए। मैं एंड में नंबर बता दूंगी और उस नंबर पे हमारे साथ राब्ता करिए, ठीक है जी।
चलो आपने कहा तो मैं तैयार हूँ।
<laughs> अच्छा जी, अभी मैं आपसे जो है आठ सवाल है रैपिड फायर के, उसका आपने जवाब देना है एक सेकंड में, ठीक है?
अच्छा,
तो पहला सवाल है, your favourite vacation place?
Karachi Lahore
Karachi Lahore दोनों। ओके, बीचेस और mountains?
Beaches,
Oh, what's your favourite meal? Meal खाना।
meal, दाल चावल,
Don't tell me. बताओ भाई, बाईस मुल्क घूमने वाला इंसान, लंदन में सारी जिंदगी रहने वाला इंसान और बैठ के खाता है सिर्फ दाल चावल।
नहीं पिज़्ज़ा भी है।
अच्छा, पिज्ज़ा भी है, चलो। ओके, you prefer texting और कॉलिंग ऑन फोन?
आजकल तो ये है ना मोबाइल।
हाँ, तो फ़ोन पे आप ज़्यादा टेक्सटिंग करते हैं या कॉल सुनते हैं?
नहीं, ये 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 जो ये हुआ, इसके ऊपर टेक्सटिंग करता हूँ।
करते हैं, मतलब आपको कॉल करें या टेक्सटिंग करें?
हाँ, कॉल ज़्यादा अच्छा है।
कॉल ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। Who is last person you call?
Last person call अभी
हाँ,
अपनी बेटी को किया था London.
okay. What is the first thing as soon as you wake up?
What is the
What is the first thing as soon as you wake up?
अल्लाह को याद।
Wow. Three things you can not live without.
क्या कहा?
Three things you can, three things you cannot live without.
Two thing, two thing,
Three things.
अल्लाह को याद करे बग़ैर और आ, ये समझिए कि कुछ ना तो हम पढ़े बग़ैर या कुछ गुनगुनाए बग़ैर, और ये कि खाने में जो लजीज खाना हो, पिज़्ज़ा हो या निहारी हो।
वो खाए बगैर, <laughs> वो खाए बगैर।
हाँ,
<laughs> Okay, if you have 24 hours in one place, which place it would be?
24 आवर्स।
हाँ।
आजकल तो लंदन।
<laughs> हमेशा की तरह आपका लंदन। और बहुत ही आपने महारत से हमारे सवालों के जवाब दिए। अब आ जाते हैं ज़रा आपकी तरफ। खैर, बहुत सारे सवाल हैं, करना चाहते थे हम आपसे, बहुत सारी बातें करना चाहते थे, लेकिन हमारे show का वक्त जो है वो ख़त्म हो चुका है।
गाने की तो बात की नहीं आपने। कि जी एडेक्स में मेरा जब इंटरव्यू हुआ था तो उन्होंने ये कहा था कि अब आप कुछ सुनाइए, तो हम्म,
गाने की बात मैं मैं आपसे सुनूंगी, इसके एंडिंग, मेरी एंडिंग आपके गाने से ही होगी।
बस ठीक है,
तो हमारे show का वक्त ख़त्म होने जा रहा है, लेकिन जाने से पहले आप गाना ज़रूर गुनगुनाते हुए जाएंगे और उससे पहले मैं अपने show की एंडिंग कर लूँ। मैं मिलूंगी आपसे अपने अगले show में एक नए गेस्ट के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। Over to you.
बहुत शुक्रिया। तो जी एडेक्स में मेरा एक इंटरव्यू हुआ था, मयूर ने लिया था, तो उसने दिलीप कुमार के बारे में मेरी बातचीत हो गई, तो उसके बाद उसने कहा कुछ सुनाएंगे, तो मैंने कहा देखो इंडिया, Pakistan और बांग्लादेश में जो पुराने गाने होते तो उसमें मैसेज होता था।
हाँ।
तो मैंने उसको सुनाया कि ये था <clears throat> इंडिया का गाना, <clears throat> मंजिल की धुन में झूमते गाते चले चलो, बिछड़े हुए दिलों को मिलाते चले चलो, इंसानियत तो प्यार मोहब्बत का नाम है, प्यार मोहब्बत का नाम है, इंसानियत की शान बढ़ाते चले चलो, बिछड़े हुए दिलों को मिलाते चलो। ये था ना पहले मैसेज। तो मैंने कहा Pakistan का गाना सुनो, उसमें भी मैसेज है, लेकिन उसको मैंने कैसे बनाया, अल्लाह ने सेंस ऑफ ह्यूमर दिया, तो ऐसे था। क्या था Pakistan गाना? <clears throat> अल्लाह ही अल्लाह किया करो, अल्लाह ही अल्लाह किया करो, दुख न किसी को दिया करो, जो दुनिया का मालिक है नाम उसी का लिया करो, अल्लाह ही अल्लाह। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आजकल का ज़माना क्या है। ये 96 में जी एडेक्स का शेफील्ड में इंटरव्यू था, लंदन से गया हुआ था मैं, ये कहा था कि <clears throat> अब आजकल का ज़माना ये हो गया है <clears throat> रुपया ही रुपया किया करो, रुपया ही रुपया किया करो, जो रुपये का मालिक हो काम उसी का किया करो, रुपया ही रुपया। तो मैंने फिर ये कहा कि if you have earn so much money, if you have much money, much money, then please please don't forget your good relatives, don't forget your good friends.
One
अच्छे दोस्तों को,
don't forget your family.
पुरखुलूस दोस्तों को, पुरखुलूस रिश्तेदारों को मत भूलो।
हाँ।
पुरखुलूस मैंने लगाया है, कमीने हो और अच्छे नहीं हो, चाहे डिफेंस में हाँ, हाँ, तो फिर मत मिलो।